Hi, this is Paritosh and you watching I speak about money. कई बार आपने नोटिस करा होगा कि आप Mutual fund से पैसा रिडीम करते हो एंड you were expecting कि इतना अमाउंट मेरे अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा, and then you just suddenly notice कि जितना अमाउंट आई वाज एक्सपेक्टिंग उतना नहीं आया, कंपेरेटिवली थोड़ा सा कम आया है। So where did the money go? तो जी आज हम बात कर रहे हैं Exit load के बारे में। तो जब सर आप अगर Mutual fund से एक पर्टिकुलर पीरियड से पहले पैसा रिडीम करते हो तो Mutual fund कंपनी आपसे Exit load charge करती है। So what is exit load sir? Sir, exit load is the small percentage fee that is charged on the NAV, net asset value, not the fund value, not the investment value. काफी लोगों को ये कंफ्यूजन रहता है कि अगर Exit load किसी पर्टिकुलर, अ, फंड का एक परसेंट लग रहा है तो वो पूरे फंड पे लगेगा, अगर वो दस लाख रुपए लगा रहा है तो दस लाख रुपए पे एग्जिट, अ, वन परसेंट लगेगा। ऐसा नहीं है। Exit load हमेशा फंड के एनएबी पे लगता है। मैं इसको एक उदाहरण के तौर पे समझाने की कोशिश करता हूँ सो that आपको ये क्लियर हो सके। मान लीजिए सर आज से छह महीने के पहले मैंने पचास हजार रुपये निवेश करा और मैंने, अ, जिस पर्टिकुलर फंड में पैसा निवेश करा वहां पे मुझे पाँच सौ यूनिट्स मिली। आप Mutual fund में जब पैसा निवेश करते हो तो उसके बदले में आपको यूनिट्स मिलती है। तो मान लीजिए मुझे पाँच सौ यूनिट्स मिली और आज छह महीने के बाद मैं अब उन यूनिट्स को सेल कर रहा हूँ। अब मान लीजिए एक इक्विटी फंड है तो देखो हर Exit load आपका फंड टू फंड वेरी कर सकता है। डेट में कम होगा, लिक्विड में और कम होगा, इक्विटी में ज्यादा होगा और कुछ कॉर्पोरेट डेट फंड्स में ज्यादा होगा, तो Exit load will very. तो यहाँ पे मैं जो एग्जांपल ले रहा हूँ वो है इक्विटी फंड का। मान लीजिए आप इक्विटी फंड से रिडीम कर रहे हो छह महीने के बाद अपनी पाँच सौ यूनिट्स को। मैंने पच-, अ, छह महीने पहले पचास हजार रुपए लगाए थे, आज मैं उस पैसे को रिडीम कर रहा हूं। तो जिस समय मैं ये रिडीम कर रहा हूं उस समय मेरे फंड की एनएबी यूनिट प्राइस आज सौ रुपए है। अगर मान लीजिए इस फंड में मुझे एक परसेंट Exit load लग रहा है तो इस सौ रुपए की एनएबी पे मुझे एक परसेंट Exit load पे करना पड़ेगा, यानी वन रुपीज पर यूनिट मेरा Exit load लगेगा जितनी भी यूनिट्स मैं रिडीम कर रहा हूं। तो सर अगर आपका one rupees per unit exit load लग रहा है, यानी आपको जो सौ रुपए की एनएबी थी उसके बदले में आपको नाइन्टी नाइन रुपीज पर यूनिट मिलेगी, क्योंकि आप एक साल से पहले रिडीम कर रहे हो। सो नाइन्टी नाइन मल्टीप्लाई फाइव हंड्रेड यूनिट्स, क्योंकि आप फाइव हंड्रेड यूनिट्स रिडीम कर रहे हो, इसका मतलब जो टोटल अमाउंट आपको मिलेगा वो मिलेगा सर forty nine thousand five hundred rupees, यानी पांच सौ रुपए आपका Exit load. तो सर आपका जो Exit load लगता है जो कि एक परसेंट और it could be, uh, vary fund to fund, ये आपके फंड की एनएबी पे लगता है, इन्वेस्टमेंट वैल्यू पे नहीं। अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक सवाल पूछना चाहता हूं सो that जो एसआईपी वाला कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाए आपको। अब मैं आपसे पूछता हूं कि सर मान लीजिए मैंने दो हज़ार सोलह में एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करा किसी पर्टिकुलर फंड में और उस समय मैंने जब निवेश करा तो उस समय मेरे को 500 यूनिट्स मिली। एज्यूम कर रहे हैं यहाँ पे हम। 2017 में मैंने फिर दोबारा एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करा, फिर मुझे मान लीजिए 500 यूनिट्स मिली। 2018 में मैंने फिर इन्वेस्टमेंट करा, मान लीजिए मुझे फिर 500 यूनिट्स मिली। अब 2020 में मान लीजिए मैंने फिर दोबारा इन्वेस्टमेंट करा और अभी दो दिन पहले मैंने इन्वेस्टमेंट करा था, मान लीजिए दो दिन पहले ही मैंने इन्वेस्टमेंट करा, तब भी मुझे 500 यूनिट्स मिली। और आज लेकिन चार दिन के बाद, इस मतलब दो दिन पहले मैंने इन्वेस्टमेंट करा था, चार दिन के बाद मुझे पैसे की जरूरत पड़ गई अनजाने में, मतलब अचानक से मुझे पैसे की जरूरत पड़ गई और मुझे एक लाख रुपए निकालना पड़ रहा है। मैंने मान लीजिए कि हर साल एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ 2016 से लेकर अभी तक। तो अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि अगर मुझे एक लाख रुपए रिडीम कर रहा हूँ तो क्या मुझे Exit load लगेगा? जी नहीं, Exit load नहीं लगेगा। सर Mutual fund में जब आप रिडीम करते हो तो एक सिंपल रूल है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, यानी जो भी यूनिट्स आप सबसे पहले खरीद रहे हो पहले वो यूनिट्स रिडीम होगी, रिसेंट वाली यूनिट्स रिडीम नहीं होती। इसी बात को लेके लोगों में कंफ्यूजन रहता है। I know आप में से कुछ लोगों ने मुझे सवाल उठाए थे जब मैंने रिसेंटली एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको सजेस्ट किया था कि whenever the Nifty reaches more than 24 आपको अपना प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। मैंने प्रॉफिट प्रॉफिट बुकिंग मॉडल आपको समझाया था, जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर रहा हूँ, वहां जाके देख सकते हो। तो जब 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 भी मार्केट का लेवल 24 को लेवल को क्रॉस करता है तो आपको अपना प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। लेकिन कुछ लोगों ने सवाल उठाया था कि सर अगर हम प्रॉफिट बुक करते रहेंगे तो हमें Exit load पे करना पड़ेगा। तो जी नहीं सर, 90% सिनेरियो में आपको Exit load नहीं पे करना अगर आपकी सर लॉन्ग टर्म एसआईपी चल रही है, लॉन्ग टर्म निवेश है। शॉर्ट टर्म के लिए आई, मैंने वहां पे भी सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ, मैं अभी भी सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ कि शॉर्ट टर्म के लिए आपको प्रॉफिट बुकिंग कंटिन्यूअसली नहीं करनी, अदरवाइज Exit load लगेगा। लेकिन अगर आपका एक लॉन्ग टर्म एसआईपी चल रहा है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है, तो वहां पे प्रॉफिट बुक करते रहिए, because कि जो भी आप प्रॉफिट बुकिंग में जितना भी अमाउंट आप रिडीम करते हो, आपकी उतनी ही उसी उसी अमाउंट के बदले में जितनी यूनिट्स रिडीम हो रही है, सबसे पहले वो यूनिट्स रिडीम होंगी जो आप 10 साल पहले आप निवेश करके बैठे हो, जो 5 साल पहले निवेश करके बैठे हो, या जो रिसेंटली चल रही है या रिसेंटली आपने इन्वेस्टमेंट करा है, वो यूनिट्स रिडीम नहीं होती है। तो इस बात को ध्यान रखना है, लोगों के मन में कंफ्यूजन है कि Exit load लग जाएगा। Exit load सर आपका नहीं लगता, बिकॉज रिडम्पशन का process first in first out basis पर होता है। यानी जो यूनिट्स पहले आपने लगा, खरीदी है 5 साल पहले, 10 साल पहले, अगर आप रिडीम करो तो पहले वो यूनिट्स रिडीम होंगी, रिसेंट यूनिट्स नहीं होती है। तो खैर अब इसी कॉन्सेप्ट को लेके हम आगे बढ़ते हैं, एसआईपी के कॉन्सेप्ट पे बात करते हैं। तो सर एसआईपी कॉन्सेप्ट में आगे बढ़ने से पहले जैसे मैंने बताया कि आपको अभी लमसम वाला सिनेरियो सेम यही सिनेरियो है। एसआई यहाँ पे मैंने बात कही थी कि आप हर साल इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, एसआईपी के सिनेरियो में सर आप हर महीने इन्वेस्टमेंट करते हो। तो एसआईपी के सिनेरियो में जब आप हर महीने इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपकी हर इंस्टॉलमेंट का हर इंस्टॉलमेंट का एक पीरियड होगा, एक पर्टिकुलर पीरियड होगा, अगर वो पीरियड आपका 12 महीने के ऊपर हो चुका है तो उन यूनिट्स पर आपको कोई Exit load नहीं लगेगा। अगर वो इंस्टॉलमेंट्स आप 12 महीने से पहले रिडीम कर रहे हो या वो यूनिट्स जो आपने महीने में खरीदी है वो यूनिट्स अगर आप 12 महीने से पहले रिडीम कर रहे हो तो उन्हीं पे Exit load लगेगा। मैं इसको एक उदाहरण के तौर पे समझाने की कोशिश करता हूं सो that आपको एक क्लैरिटी हो। मान लीजिए सर आपने 5 जनवरी 2015 में एसआईपी करी, अमाउंट कुछ भी ले लीजिए, किसी भी अमाउंट की एसआईपी करी, लेकिन 10 मार्च 2016 में आपने जितना भी इन्वेस्टमेंट करा था उसको रिडीम कर लिया। आपने 5 जनवरी 2005 में इन्वेस्टमेंट करा, 5 फरवरी अगले महीने फिर पैसा एसआईपी करी, फिर मार्च में करी, अप्रैल में करी, मई में करी, जून में करी, 6 महीने की आपने एसआईपी चलाई और 10 मार्च 2016 को जितना भी आपका इन्वेस्टमेंट है उसको रिडीम कर रहे हो। आपको यहाँ पर दिख भी रहा होगा इस चार्ट में बेसिकली कि मेरी एसआईपी, अब 5 जनवरी 2015 में आपने जितना इन्वेस्टमेंट करा उसके बदले में आपको 20 यूनिट्स मिली, फिर फरवरी में आपने इन्वेस्टमेंट करा उसके बदले में 18 यूनिट्स मिली, मार्च में करा 17 यूनिट्स मिली, अप्रैल में 19, मई में 21 और जून में 20। इन्वेस्टमेंट अमाउंट सेम है। ऐसे करके पूरी जो यूनिट्स आपके पास आज है, 10 मान लीजिए 10 मार्च सोलह 2016 को जो पूरी यूनिट्स है आपके पास 115 यूनिट्स है। अब आपको अगर ये पूरा पैसा रिडीम कर रहे हो तो इस पे Exit load कितना लगेगा या इस पे कितनी यूनिट्स पे Exit load लगेगा, कितने पे नहीं लगेगा। तो सर जो 5 जनवरी 2015 में मान लीजिए इस पर्टिकुलर फंड की आज की जो एनएबी है वो 110 रुपए है, और मान लीजिए इस पर्टिकुलर फंड में अगर आप एक साल से पहले रिडीम कर लेते हो तो आपको 1% Exit load लगता है। तो सर 5 जनवरी 2015 में जो 20 यूनिट्स खरीदी, 5 फरवरी 2015 में जो 18 यूनिट्स खरीदी और मार्च 2015 में 17 यूनिट्स खरीदी, क्योंकि इन यूनिट्स पर आपका पूरा एक साल निकल चुका है, क्योंकि हम यहाँ पैसा रिडीम कब कर रहे हैं, 10 मार्च 2016 पे, यानी इन यूनिट्स को एक साल से ज्यादा हो चुका है, यानी इन 55 यूनिट्स पर कोई भी Exit load नहीं लगेगा। लेकिन जो 5 अप्रैल 2015 में और 5 मई 2015 में और जून में 2015 में, तो लगभग ये हुई 60 यूनिट्स। तो इन 60 यूनिट्स पर आपको Exit load लगेगा क्योंकि इन यूनिट्स को अभी एक साल पूरा नहीं हुआ है। तो सर यानी मतलब जो आपने 55 यूनिट्स उन पे कोई Exit load नहीं लग रहा, जो रिमेनिंग 60 यूनिट्स है बाद के 3 महीने की जो यूनिट्स है उस पर आपको Exit load लगेगा, वो यानी 60 यूनिट्स है। तो जो टोटल आप 115 यूनिट्स रिडीम कर रहे हो उस 115 यूनिट्स पर आपको कितना Exit load कितना लगेगा, इसको कैलकुलेट करने के लिए सर 110 जो आपके फंड की एनएबी है उसका एक परसेंट, पॉइंट वन परसेंट या और कितनी यूनिट्स पे Exit load लग रहा है, सिर्फ 60 यूनिट्स पे Exit load लग रहा है, तो यानी आपको Exit load कितना लगेगा, 66 रुपीस। तो यानी जो टोटल फंड वैल्यू जो आपके हाथ में आपको मिलेगी after deducting the exit load वो कितना मिलेगा, वो सर आपको मिलेगा बारह हजार पांच सौ चौरासी रुपए। 115 मल्टीप्लाई टोटल यूनिट्स और 115 मल्टीप्लाई 110, ये टोटल फंड वैल्यू था, लेकिन इसमें से exit load sixty, sixty six rupees minus होने के बाद आपके जो हाथ में आएगा वो आएगा बारह हजार पांच सौ चौरासी रुपए, क्योंकि सिक्सटी सिक्स रुपीज आपका Exit load लगेगा। तो सर यहां मैंने आपको दो सिनेरियोज बताए, लमसम और एसआईपी के सिनेरियोस में। लमसम में जो भी पैसा इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, जो भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, उन यूनिट्स को अगर एक साल से ऊपर हो गया, अगर ये एक परसेंट Exit load लग रहा है, एक परसेंट एक साल से ज़्यादा हो गया तो उस पर Exit load नहीं लगेगा, एक साल से कम है तो Exit load लगेगा अगर एक परसेंट का Exit load है। एसआईपी में भी हर महीने जो भी आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो उन यूनिट्स को अगर एक साल से ऊपर हो गया तो कोई Exit load नहीं लगेगा, एक साल से कम है तो इन पर Exit load लगेगा। इस पूरी वीडियो का जो भी मैंने आपको बताया है इस पर नोट बना के मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, सो that आप अपने पास ये रख सको, फ्यूचर में यूज़ कर सको, समझ सको। और अगर फिर भी अभी भी मन में डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो तो नीचे कमेंट कीजिए। ये हमारे paise ki baat का सेकंड एपिसोड है। हम इसी तरीके से रेगुलर आपको कुछ भी जो फंडामेंटल्स है, जो basics है, जो आपको पता होना चाहिए फाइनेंशियल प्लानिंग में, आपके you know आपके इस फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट जर्नी में, उन सब पर हम इस वीडियो सीरीज को कंटिन्यू कर रहे हैं। और साथ ही में हमारे इन्वेस्टमेंट आइडियाज, जो इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी जो हम डिस्कस करते रहते हैं, उस पर वीडियो बनाते रहेंगे। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो पे लाइक कीजिए, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स, कलीग्स, अंकल जहां पहुंचाना चाहते हो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो फिर दोस्तों आज के लिए इतना ही था, कल मिलेंगे कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ में। मैं जानना चाहता हूं कि आप लोग क्या जानना चाहते हो, नीचे कमेंट करके मुझे बताइए। तो दोस्तों फिर कल मिलेंगे, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।